Hello everyone, welcome are to my YouTube channel my new video. वैसे तो बॉलीवुड इंडस्ट्री में बहुत सी हस्तियाँ हैं जिनका नाम बॉलीवुड एक्टर में टॉप एक्टर में शामिल होता है। उसी में नाम शामिल है Juhi Chawla का नाम बॉलीवुड की बड़ी और मशहूर एक्टर में लिया जाता है। उन्होंने साल 1986 में आई फ़िल्म सुल्ताना से अपना बॉलीवुड सफ़र स्टार्ट किया। वहीं उसके बाद उन्होंने एक से बढ़कर एक सुपरहिट फ़िल्म की अपना नाम बॉलीवुड के टॉप एक्टर में शुमार करने के साथ साथ शोहरत से लेकर दौलत सब कुछ कमाया। अपनी बॉलीवुड करियर में Juhi Chawla लगभग छियासी फ़िल्म से काम कर चुकी है। वही एक एक्टर होने के साथ साथ वह एक फ़िल्म प्रोड्यूसर भी है। अगर बात करें उनके नेटवर्क की तो रिपोर्ट की माने तो माना जाता है उनकी संपत्ति छः मिलियन डॉलर यानी कि चवालीस करोड़ रुपए के आसपास की है। Juhi Chawla एक शानदार लाइफस्टाइल जीने के लिए जानी जाती है। पति जय मेहता और दोनों बच्चों के साथ मुंबई के मालाबार हिल्स स्थित एक महँगे घर में रहती है। मालाबार हिल्स का नाम भारत की, भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के सबसे महँगे इलाके में शामिल है। वह उनके पास महँगी गाड़ी भी है जिसमें 1.1 करोड़ रुपए की कीमत वाली ओडी वन और ओडी टू है और उनकी लगभग उसकी कीमत सेवन फ़िलहाल इन दोनों ने जूही फ़िलहाल इन दिनों Juhi Chawla प्राइमरी वीडियो की वेब सीरीज़ हस हस को लेकर सुर्खियों में चल रही। इस वेब सीरीज़ के ज़रिए उन्होंने अपनी ओटीटी डेब्यू किया है। बता दें कि होश होश 22 दिसंबर को रिलीज़ हुई है। इस वेब सीरीज़ में Juhi Chawla के साथ साथ एक्टर शौहर अली Juhi Chawla खुद को फिट रखने के लिए जिम नहीं जाती, वह घर पर ही योगा करती है। उनके योगा अभ्यास से अयंग योगा शामिल है और जो उन्हें शांत और बेहतर बनाता जूही के योगा में वज्र आसन भी शामिल है। ये उनके बॉडी और ब्रेन दोनों को फिट रखता है। इससे Juhi Chawla अपने दिन की शुरुआत एक गिलास गर्म पानी और नींबू का रस और शहद मिलाकर पीने से करती है। ये उनकी बॉडी को डिटॉक्स करता है। इससे इम्यूनिटी और पाचन तंत्र भी मज़बूत होता है। वज़न कंट्रोल करने के साथ साथ इनके चेहरे पे भी ग्लो आता है। खुद को हाइड्रेट रखने के लिए जूही दिन भर आठ से दस गिलास पानी पीते ये उनके जवान त्वचा का राज। इनके साथ ही वे रोज़ाना नारियल पानी का भी सेवन करते। एक्टर की सुंदर त्वचा और फिटनेस के पीछे हेल्दी डाइट है। जूही लंच में दाल, रोटी, चावल, दही, हरी सब्ज़ी खाना पसंद करती है। बालों की सुंदरता बनाए रखने के लिए जूही कोई ट्रीटमेंट नहीं लेती, बल्कि वो मेथी के बीज से तैयार पानी अपने बालों पर इस्तेमाल करती। इस वीडियो में एक्टर उन्नीस सौ बावन बावन के इस दौरान जूही फ़िल्म कारोबार की शूटिंग कर रही थी। फ़िल्म के डायरेक्टर राकेश रोशन और बिजनेसमैन जय मेहता के बीच काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। शूटिंग के दौरान ही राकेश ने जूही और जय मेहता की मुलाकात करवाई थी।
शूटिंग के दौरान ही जूही और जय की कई बार मुलाकात हुई। हालाँकि तब दोनों एक दूसरे के प्रति खास इंटरेस्टिंग नहीं दिखा रहे थे। जब जूही को पता चला कि जय की वाइफ की एक प्लेन हादसे में मौत हो चुकी है तो जय के प्रति उनका व्यवहार बदल गया। दोनों में दोस्ती बढ़ी और फिर ये दो एक दूसरे के करीब आ गए। दोनों ने जब शादी के बारे में सोचा तो उनके कुछ वक्त बाद ही जूही की माँ एक एक कार एक्सीडेंट में उनकी मौत हो गई। इस हादसे से जूही बुरी तरह टूट गई। उस वक्त वह शादी को लेकर कोई फैसला नहीं कर कर पा रही थी। जूही को इस गम से उबारने में जय की उनकी काफ़ी मदद की। आखिरकार जूही जय ने उन्नीस सौ छप्पन में शादी कर ली। दोनों के बच्चे दो, एक बेटी जुहाई और एक बेटा अर्जुन है। जूही ने उन्नीस सौ छियानवे में फ़िल्म सुल्तान से बॉलीवुड में कदम रखा था। फ़िल्म सुपर फ्लॉप रही। इसके साल दो बाद वह फ़िल्म कयामत से कयामत तक में नज़र आई। फ़िल्म ब्लॉकबस्टर रही और जूही रातों रात स्टार बन गई। उनकी कई हिट फ़िल्म में भी काम किया। मेहता ग्रुप के ऑनर और Jay Mehta. Jay Mehta Mehta multinational company Mehta group के ऑनर है। इसके साथ ही उनकी सीमेंट की दो कंपनी है। शाहरुख खान के साथ वे आईपीएल टीम के कोलकाता नाइट राइडर के ऑनर भी। इनका रियल नेम है Juhi Chawla और मैरिज के बाद इनका फुल नेम हो गया जय मेहता। Juhi Chawla मेहता। इनका निक नेम जू है और प्रोफेशन की बात करें तो ये एक्टर एंड फ़िल्म निर्माता, उद्यम, समाज कार्यकर्ता हैं। बात करें इनकी फ़िज़िकल स्टेटस की तो इनकी हाइट है 165 सेंटीमीटर और वेट है अप्रोक्स 65 के जी। आइज़ ब्राउन है, हेयर ब्राउन है। अब बात कर लेते हैं इनके करियर डेब्यू के बारे में तो उन्होंने अपना करियर डेब्यू सुल्ताना 1968 से की थी। अब बात कर लेते हैं इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में तो इनकी डेट ऑफ़ बर्थ है थर्टी नवंबर वन नाइन्टी सिक्सटी सेवन और इस हिसाब से इनकी 2024 में इनकी एज हो चुकी है 57 इयर्स की। इनका बर्थ प्लेस लुधियाना पंजाब है और नेशनलिटी से इंडियन, इनका होम टाउन मुंबई महाराष्ट्र इंडिया है। बात करें इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में तो इन्होंने फॉरेन कन्वेंट स्कूल मुंबई से कंप्लीट की, लेकिन इन्होंने उनकी प्रथम शिक्षा अम्बाला हरियाणा के एक स्कूल से हुई थी। और बात करें इनकी कॉलेज की तो उनकी कॉलेज का नाम C and home college Mumbai है। और बात करें उनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में तो उन्होंने बी एड कंप्लीट कर रखा है। अब बात करें उनके धर्म के विचार के बारे में तो Juhi Chawla हिंदू धर्म की अनुयायी है। एक साक्ष्य के दौरान उन्होंने साझा किया कि बचपन में उनके परिवार विशेष अवसर पर मंदिर में जाते थे, लेकिन उनकी परवरिश विशेष रूप से धार्मिक प्रथा पर केंद्रित नहीं थी। हालाँकि व्यवसायी हालाँकि बिजनेसमैन जय मेहता से उनकी शादी से उनका दृष्टिकोण बदल गया और चावला ने अपनी सास सुनीता मेहता को असाधारण तरीके, शक्ति और अटूट आत्मविश्वास वाली महिला के रूप में वर्जित किया है। चुनौतीपूर्ण परिस्थिति में भी शांत रहती है। चावला ने आगे जोर देकर कहा है कि उनकी सास अपनी आध्यात्मिकता गुरु देवंत की माँ अंतिम में गहरी आस्था के माध्यम से स्थित और स्थिरता पाती है। उनका correct address X four tower, Yamuna Nagar, Ashwar complex, Andheri west, Mumbai है। कंट्रोवर्सी के बारे में तो उन्होंने दिल्ली में उच्च न्यायालय में फाइव जी मुकदमा 2021 से Juhi Chawla ने दो अन्य व्यक्ति के से के साथ मिलकर भारत में 4G roll out को चुनौती देने के लिए दिल्ली उच्च न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया। उन्होंने मनुष्य, जानवर, पक्षी और पृथ्वी पर सभी जीवित प्राणी के लिए 5G तकनीकी सुरक्षा के बारे में चिंता जताई। उसके मुकदमे के बाद दिल्ली की उच्च न्यायालय में जूही और उनके सह अप्लाईकर्ता पर कानून प्रक्रिया का दुरुपयोग करने का आरोप 20 लाख रुपए का भारी जुर्माना लगा। हालाँकि पूर्ण विचार के बाद उन्होंने जुर्माना कम कर दिया गया और उनके इसके बदले दो लाख रुपए का भुगतान करने का निर्देश दिया। मैं स्टेटस की बात करें तो वो मैरिड है और फैंस की बात करें तो उन्होंने जय मेहता को ही डेट किया जो कि एक बिजनेसमैन है। मेहता है, उनके दो चाइल्ड्स हैं जिसमें कि सन का नाम अर्जुन मेहता है और डॉटर का नाम जूबी मेहता है। बात करें उनके फैमिलीज़ की तो बात उनके फादर का नाम है डॉक्टर एस चावला जो कि भारतीय राजस्व सेवा अधिकारी दिवंगत थे। उनकी मदर का नाम है मोना चावला, ताज समूह के हाउस कीपिंग विभाग में प्रमुख थी वो। और उनके ब्रदर का नाम है संजीव चावला उर्फ बीबी चावला, रेड चिल्ली एंटरटेनमेंट से पूर्व मुख्य कार्यकर्ता अधिकारी हैं। उनके फेवरेट एक्टर श्रीदेवी, आमिर खान, शाहरुख खान हैं। उनकी फेवरेट मूवी हम है राही प्यार के, उनका favourite show big bang theory है। उनकी फेवरेट प्रोड्यूसर यश चोपड़ा है। उनके फैशन डिजाइनर मनीष मल्होत्रा। Juhi Chawla एक भारतीय एक्टर, फिल्म निर्माता, उद्यम और सामाजिक कार्यकर्ता है। वह 1980 के दशक में अंत से लेकर 2000 के दशक की शुरुआत तक बॉलीवुड की अग्रणी अभिनेत्री में से एक थी। मशहूर खान की हिंदी भाषा रोमांटिक संगीत फिल्म कयामत से कयामत तक उन्नीस सौ अट्ठानवे में रेशमा की भूमिका निभाने के बाद वे प्रसिद्धि की ओर बढ़ी। अपने असाधारण रहस्य कौशल और स्क्रीन पर आकर्षित करिश्मा के लिए जानी जाने वाली जूही के दो फिल्म फेयर पुरस्कार सहित कई प्रतिष्ठा पुरस्कार मिल चुके हैं। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में मिस इंडिया का ताज पहनाया गया। वे एक मिडिल क्लास फैमिली से आती हैं। जूही हरियाणा के अम्बाला में पली बड़ी, जहां उनके उनके जन्म के कुछ महीने बाद उनका परिवार का स्थानांतरण हो गया। अपनी एजुकेशन की पढ़ाई पूरी करने के बाद जूही ने उन्नीस सौ चौरासी में प्रसिद्ध सौंदर्य प्रतियोगिता फेमस मिस इंडिया में भाग लिया और विजय होकर वेस्ट ताज हासिल किया। इसके अलावा उन्होंने प्रतियोगिता में Miss Catwalk, Miss Perfect Teen, Miss Popular और मिस मेकर सहित कई भारत के प्रतिनिधित्व करते हुए उन्होंने उनसे वर्ष म्यूज से आयोजित मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लिया। हालाँकि वह संग्राम खिताब हासिल नहीं कर पाई, लेकिन वह सौंदर्य प्रतियोगिता में फ़र्स्ट पोशाक पुरस्कार से सम्मानित की गई। उन्नीस सौ छियानवे में Juhi Chawla ने हिंदी फ़िल्म सुल्तान से अपनी एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा, जिसमें उन्होंने लिजाना का किरदार निभाया। हालाँकि ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जूही ने आमिर खान के साथ हिंदी भाषा की रोमांटिक संगीत फ़िल्म क़यामत से क़यामत तक में रेशमा की भूमिका निभाई, स्टारडम हासिल किया। यह फ़िल्म विलियम शेर की पीपर के साथ उपन्यास रोमियो एंड जूलियट का संकलन स्थानांतरण था। इसके बाद उन्होंने आमिर खान के साथ कई ब्लॉकबस्टर फ़िल्म में अभियान किया। उनकी सफल सहयोगी फ़िल्म में दौलत की जंग, हम हैं राही प्यार के, अंदाज अपना अपना, इक्स और दीवाना मस्ती शामिल है। उन्नीस सौ बानवे में Juhi Chawla की फ़िल्म रिश्ते हो तो ऐसे में दिखाई गया, जहाँ पे उन्हें ऋषि कपूर के साथ स्क्रीन शेयर की। Juhi Chawla ने शाहरुख खान के साथ कई सफल फ़िल्म में भी काम किया। उनके उल्लेख सहयोग में राजा बाबू बन गया, जेंटलमैन, डर, यस बॉस, डुप्लीकेट और फिर भी है दिल हिंदुस्तानी शामिल है। Juhi Chawla कई अन्य लोकप्रिय हिंदी फ़िल्म का भी हिस्सा रही, जिसमें my brother Nikhil, Mr and Mrs Khiladi जैसी मूवी में शामिल रही हैं। 2014 में उन्होंने स्वामी सैन द्वारा निर्देशित हिंदी भाषा की action drama film Gulab Gang में सुमित्रा देवी का किरदार निभाया। ये फ़िल्म भारत में महिला के सामने आने वाली चुनौती पर प्रकाश डालती। हालाँकि फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई, लेकिन Juhi Chawla की एक्टिंग को आलोचना करना काफ़ी प्रसन्नता रही है। 2022 में उन्होंने हिंदी फ़िल्म में comedy drama film Sharma ji नहीं में वीना मनचंद की भूमिका निभाई। उन्होंने क्राइम फ़िल्म में रणधीर केदारी जोशी, शांति क्रांति, पुष्प विवाह और we good में काफ़ी सारी मूवीज़ में काम कर चुके हैं। चावला ने तमिल सिनेमा में भी काम किया है। विवेक दादा और शांति क्रांति जैसी फ़िल्म में काम किया। उन्नीस सौ इक्यानवे Juhi Chawla तमिल फ़िल्म नुटकुट और उलेक में नज़र आई, जिसमें उन्होंने ज्योति की भूमिका निभाई। एक साल बाद उन्हें बंगाली फ़िल्म अपना पोर में भी भूमिका निभाई। उन्नीस सौ निन्यानवे में Juhi Chawla ने शाहरुख खान और अमीज मिर्ज़ा के साथ मिलकर डीमेज अनलिमिटेड नामक प्रोड्यूशन कंपनी की सह स्थापना की। इस बैन के दौरान उन्होंने फ़िल्म फिर भी दिल हिंदुस्तानी 2000 में अशोक और 2001 में चलते चलते 2003 में सह निर्माण मेट्रो की मिनी सीरीज़ महाशक्ति में भी दिखाई दी, इसमें उन्होंने कंचन की भूमिका निभाई। 2009 में Juhi Sony entertainment television reality show dance show Dikhla Jaa जा सीजन थ्री में जज के रूप में दिखाई दी। उन्होंने कलर्स टीवी पर बच्चे के चैट शो बदमाश कंपनी एक शरारत होने का भी मेजबान किया है। 2022 में Juhi Chawla ने मेजबान प्राइम वीडियो पर उपलब्ध वेब सीरीज हस में इसकी भूमिका निभाई। Juhi Chawla ने अपने पति जय मेहता और एक्टर शाहरुख खान के साथ मिलकर कोलकाता स्थित Indian Premier League IPL franchise के स्वामिधिकारी 7.5 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स में हासिल की। उन्होंने 2008 में अपनी टीम का नाम कोलकाता नाइट राइडर के के में रखा। उनका उल्लेख रूप से के के 2022 में 2024 से टेस्ट 2020 क्रिकेट टूर्नामेंट में विजय हुई। इसके अलावा Juhi Chawla मुंबई के कैंपस ऑनर की स्थिति पिज्जा मेट्रो पिज्जा नामक एक स्थित की सह मालकिन है। जूही का खाली समय नृत्य करना और बैडमिंटन खेलना पसंद है। वे एक परीक्षण कथक नृत्य है। उन्होंने लगभग छह वर्ष तक शास्त्र गायन में भी अपना कौशल को निखारा है। Juhi Chawla नीता अंबानी की अच्छी दोस्त है। रिपोर्ट के अनुसार Juhi Chawla ने अपनी मृत्यु के बाद एक नेत्रदान संगठन को अपनी आँख दान करने का निर्णय लिया है। वह सक्रिय रूप से लोगों को भविष्य के लिए एक साथी बिल क्लब के रूप में अन्नदान पर विचार करने के लिए प्रोत्साहित करती है। ब्यूटी क्वीन के रूप में अपनी पुष्टि भूमिका के बावजूद Juhi Chawla ने कुशलतापूर्ण सिर्फ सेक्सी छवि में ढलने से बचने की कोशिश की। इसके वजह उन्होंने मायूसी का पर्याप्त बनाकर अपने जीवन आकर्षित और व्यस्त चैट से दर्शकों को आकर्षित करना अपना रास्ता बनाया। जूही ने जानबूझकर उन भूमिका को ठुकराया जो उन्हें ग्लैमर और आकर्षित स्टार के रूप में चित्रित करती है, जिसमें से एक एक्टर के रूप में उनकी पृष्ठभूमिका मजबूत की, जिससे अलग जिससे एक अलग तरह का ऑन स्क्रीन व्यक्तिगत अपनाया। शुरुआत में Juhi Chawla को हिंदी फिल्म लुटेरे उन्नीस सौ तिरानवे में भूमिका स्वीकार करने की झिझक थी, क्योंकि उन्हें डर था कि इसे उनकी अच्छी छवि खराब हो सकती है। हालाँकि दोस्तों दोस्तों के समझाने पर उन्होंने आखिरकार इस अवसर को स्वीकार कर लिया, अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन किया, साथ ही अपनी ग्लैमरस व्यक्तिगत के लिए पहचान बनाई। एक इंटरव्यू के दौरान सलमान खान ने खुलासा किया कि उन्हें Juhi Chawla के पिता एस चावला ने जूही के लिए शादी का प्रस्ताव रखा था। हालाँकि जूही के पिता ने प्रस्ताव ठुकरा दिया था। एक टेलीविजन इंटरव्यू के दौरान एक मानसिक पल में Juhi Chawla भावना से अनुभूत हो गई और राष्ट्रीय टेलीविज़न पर रो पड़ी। ये घटना तब हुई जब शो के होस्ट ने उनके भाई बीबी चावला की चिकित्सा स्थिति के बारे में पूछा, जो कि कोमा में चले गए थे। अपने करियर की शुरुआत के दौरान भी Juhi Chawla का असाधारण मांग सामना करना पड़ा, जिसके परिणामस्वरूप उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ तिरानवे के बीच उनकी कुल कुल फिल्म उनतीस फिल्म रिलीज हुई। उन्नीस सौ अट्ठानवे में Juhi Chawla ने शाहरुख खान, काजोल और अक्षय कुमार के साथ और नामक एक कंटेस्ट टूर किया, जिसमें उनके मनमोही प्रदर्शन यूनाइटेड किंगडम, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई, जिसके दर्शक पर एक अमिट छापी हुई थी। रिपोर्ट के अनुसार जूही ने देशभक्ति पंजाबी फिल्म सहित उद्यम सिंह में अपनी भागीदारी के लिए परिश्रम नहीं लेने का फैसला किया। अपने उल्लेख करियर के दौरान Juhi Chawla को कई ब्लॉकबस्टर फ़िल्म में प्रशंसा एक्टर शाहरुख खान और आमिर खान के साथ काम करने का अवसर मिला। दिलचस्प बात यह है कि एक ही दौर में सलमान खान और जूही दोनों ही लोकप्रिय के बावजूद उन्होंने कभी भी किसी फ़िल्म में साथ काम करना और ऑन स्क्रीन शेयर करने का मौका नहीं मिला। एक इंटरव्यू के दौरान बॉलीवुड एक्टर कियारा आडवाणी ने खुलासा किया कि उनके पिता और Juhi Chawla बचपन के दोस्त थे। Juhi Chawla और आमिर खान ने अपनी करियर की शुरुआत लगभग एक ही समय में की थी। आमिर ने सेट पर अपने चंचल व्यवहार के लिए ख्याति प्राप्त की। हालाँकि एक विशेष शरारत ने सीमा पार कर दी, जिसमें जूही अपनी सीमा तक पहुँच गई थी। ये घटना हिंदी फ़िल्म इश्क के गाने में आखिरी आखियाँ तू के शूट के दौरान हुई। जूही की चिड़चिड़ाहट बढ़ती गई, जिसके कारण उसने आमिर और अजय दोनों से बहस की। अंत में शूटिंग के जारी रखने के लिए इनकार कर दिया, जिसकी हतस हताश बनी रही, जिसके कारण उसे अगली दिन शूटिंग भी छोड़ खान थे। उसकी आमिर खान भी उसकी प्रतिक्रिया से परेशान थे, जिसके परिणामस्वरूप घटना के बाद लगभग चार से पाँच वर्ष तक दोनों के बीच बातचीत बंद रही। एक इंटरव्यू के दौरान Juhi Chawla ने दावा किया कि करिश्मा कपूर के स्टारडम को बढ़ाने के लिए उनकी अहम भूमिका रही है। जूही के अनुसार बॉलीवुड फ़िल्म राजा हिंदुस्तानी और दिल तो पागल है उन्नीस सौ सत्तानवे, जिसमें करिश्मा को हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री में मजबूती से स्थापित किया। शुरू में उन्हें ऑफ़र दिया गया कि हालाँकि जूही ने इन ऑफ़र को अस्वीकार कर दिया, जिससे कि अंत में करिश्मा के लिए उन भूमिकाओं को चमकाने का रास्ता खुल गया। इस बारे में बात करते हुए वे कहती हैं कि जब आप सफलता की ऊंचाई पर होते हो तो अहंकार अक्सर आपके निर्णय को प्रभावित करता है। मेरे मामले में मैंने अनजाने में करिश्मा कपूर को स्टार बनाने में भूमिका निभाई। मैं राजा हिंदुस्तानी के लिए पहली पसंद थी और उन्हें दिल तो पागल में काम किया, जो पहली बार मुझे ऑफ़र किया गया था। अपने करियर के चरम पर Juhi Chawla को माधुरी दीक्षित के साथ फ़िल्म में काम करने का कोई प्रस्ताव मिला। कई प्रस्ताव मिले, हालाँकि उन्हें इन अवसर को ठुकरा दिया क्योंकि वह उनके पीछे रहना नहीं चाहती थी। फ़िल्म उद्योग में उत्साह तब बढ़ गया जब जूही और माधुरी ने आखिरी फ़िल्म हिंदी फ़िल्म गुलाबो बैगन के साथ काम किया। Juhi Chawla 2023 तक छियासी से अधिक फ़िल्म में नज़र आ चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक Juhi Chawla को जी टीवी के शो महाभारत में द्रौपदी की भूमिका पेशकश में की गई थी। हालाँकि उन्हें इस अवसर को ठुकराना पड़ा क्योंकि श्रृंखला शूटिंग के प्रोड्यूसर फ़िल्म क़यामत से क़यामत तक के लिए उनकी प्रतिबद्धता से। उन्नीस सौ अट्ठासी में जूही अपनी फ़िल्म डुप्लीकेट की शूटिंग कर रही थी तो उन्हें एक दुर्घटना में अपनी मां की खुद मौत की विनाशकारी खबर मिली। जूही के भाई संजय को 9 मार्च 2014 को मुंबई के जलसा अस्पताल में निर्धारित हो गया। ऐसा लगता है कि 2010 में उन्हें गंभीर ब्रेन स्ट्रेन हुआ, जिसके कारण वे कोमा में चले गए थे। शादी से पहले Juhi Chawla और जय मेहता कई साल तक एक दूसरे को डेट किया। एक साक्षी में स्पष्ट किया कि जूही जूही ने अपने प्रेम संबंध दिनों उन दिनों को याद करते हुए जय मेहता के रोमांटिक हाव भाव के बारे में सुखदायक किस्से साझे किए।
उन्होंने उन पलों को याद किया जब जय मेहता दिल से उपहार, सुंदर फूल और हाथ में लिए नोट लेकर आश्चर्यचकित करते थे। एक खास याद जो सबसे अलग थी वह थी जब जय उन्हें गुलाब से भरे एक ट्रक भेज कर अनुभूति कर दिया, जिसकी वजह से वे सुख रूप आश्चर्यचकित हो गए। उनके स्नेहपूर्ण हाव भाव से प्रभावित हुई। शुरुआत में Juhi Chawla ने जय मेहता के साथ अपनी शादी को गुप्त रखने का फैसला किया। साक्षात्कार के दौरान उन्हें काफ़ी समय तक अपनी शादी को सार्वजनिक नज़र नज़रों से छुपाने के अपना फैसले के पीछे कारण विचार किया। जूही ने बताया कि वह अपने करियर के शिखर पर थी और हाल ही में उन्हें अपने पेशेवर जीवन में स्थिरता हासिल की थी। हालाँकि उन्हें ये चिंता थी कि उन्हें अपनी शादी का खुलासा करने से उनकी कड़ी मेहनत से हासिल की गई प्रगति बाधित हो सकती है, इसीलिए उन्होंने गोपनीय को प्राथमिकता देने और अपने वैवाहिक जीवन को अपने सार्वजनिक व्यक्तिगत से अलग रखने का जानबूझकर फैसला लिया। I hope ये छोटी सी लाइफ स्टोरी आपको पसंद आई। अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching this. Hello everyone, welcome are to my YouTube channel my new video.